कि बिसमि ल्लाह रहमान रहीम कि लास फॉर्थ का मैथ अगरटइनट। सिंगल नैशनल करकर नमके मताबिक हम कर रहे हैं। विडल नमबर फॉर्ण की एक्सरसाइज हमने इसको up to 10th place, 100th place and 1000th place. दुशी तर से उसी concept को सामने रहते हुई है, हमारे पास value लिखी triple one and then last one है, यह नि 4 times one है, triple one तो नहीं कहूंगे, इसको four times one है, and then, अब सबसे पहले इसको nearest to 10 करते हैं, तो पहले हम इस value को लिख लिख लेते हैं, one, 10th, 100th and 1000th, अब देखें, once place पर if the digit at one place is less than five, यह नि 5 से काम हो, once place पर आपका, then the digits at once place is replaced by zero, यह नि आप जो once place का digit है, उसको replace कर दें किस से, zero से, और 10th place या उससे आगी, जो values में कोई चाहिए, नहीं आएगी, तो देखें, आपके once place पर क्या आ रहे है, if the digit at one place is less than five, then replace करेंगे आप once place किस को, replace the digit at once place with zero, remain the same, यह नि कैसे, if the digit at once place is less than five, तो one place पर आपको सामने है, पाइंच से काम है, ज्याद है, पाइंच से काम होता है, तो आप क्या करेंगे, यह statement जो भी आपने पड़ी, if the digit at once place is less than five, then the digit at once place is replaced by zero, बस, सिर्फ आपने replace कर रहे है, once place को with zero, और remaining digit जो है, वो आपके unchange रहे है, यह नि कोई नहीं नहीं आएगा, अब इसी percent को आप नियर सुदर 10 कर जो है, अब हमारा focus किस पर आजाएगा, तो once, tens, hundred and thousand, तो if the digit at tens place is less than five, अगर digit 10 place पर जो है, वो लेस तन five हो, तो आप क्या करेंगे, if the digit at tens place is less than five, पांच से काम हो, then the digit at tens place and one place replaced by zero, then the digit at tens and one place are replaced by, किस तर प्लेस कर नहीं है, zero से, सिर्फ tens place, अब अगर इस example को हम देखें तो हम पर, आपको once place क्या रहे है, four, tens place क्या रहे है, two is less than five, so two and four, two is tens place, four is, आप क्या है, तो आपका hundred place पर कोई change नहीं आएगी, तो यहां पर भी यह होगा, आपके tens place plus value क्या बन रहे है, one, देख सकते हैं, आपकी value आ रहे है, तो digit at tens place and once place will be replaced with zero, and remaining value will remain the same, यह यह दोन चेंज होगे, विद रिप्लेस होजाएंगे by zero, tens place and once place, और remaining value होगा as it is रहे है, तो इस रसिस को उनी complete किया, आगे चलते हैं, नेक्स पार्ट पर यह नहीं nearest to the thousand, अब thousand करते हैं, आप सारा focus, once, tens, and किस पर रखने सारा focus, hundred पर, तो hundred पर हमने यह underline कर दी है, हम भी underline कि है, once, tens, hundred, and thousand, if the digit at hundred place is, if the digit at hundred place is less than five, if the digit at hundred place is less than five, then the digit at hundred tens and one place is replaced by zero, तो आप इन तीन प्रेस को देखें, यह ones, and tens, and a hundred, on a hundred place, less than five, तो 100, 10, and ones, यह replace क्या हो जाएंगे, by zero, and thousand will be remain unchanged, तो यहापर भी यह कुछ होगा, आपका देख सारा focus, तो 100, 10, and 1 will replace with zero, किस तरह प्लेस हो जाएंगे जिरो से और थाउड प्लेस आपका में अंचेंड होगा तो इस तरह से लास पार्ट को हम ने कम्प्रीट किया अब इस तवारा थे हैं क्वेस्ट नंबर टू पर काफी एजी है तो इसको चीस तरह समय लें किसमों करना किया है आपने क्वेस्ट क्वेस्ट नंबर टू में लिखा गया है राउंड ओफ दफॉलिंग डेसिमल फ्रेक्शन अब आपको डेसिमल फ्रेक्शन दे दिए यहां पर होल नंबर की बनते हैं तो दा नीरेस होल नंबर जो करीब तरी होल नंबर आ रहा है उस पर आवनेर्स को राउंड आफ कर देन है राउंड फॉलिंग डेसिमल फ्रेक्शन इंटु दा नेरेस्ट होल नंबर दिफरेंट पार्ट्स हैं तो इस सुलूशन साथ करते हैं पहले में लिखा फाइप पॉंट एपार में 5.61 अब 5.61 को करते वे आपने जिस इस पर फोकस रखना है याद रखें उस चीज को दि अगर यह वैल्यू पांच यह पांच से बड़ी हो 5 और ग्रेटर दन 5 तो आप यह जो लेफ्ट साइट पे डेसिमल के लिखी हुई वैल्यू इसमें एक नंबर का इजाफा कर देंगे यह वालियू आप रिमूव कर देंगे यह अगर यहां पर 5 और ग्रेटर दन 5 तो आप डेसिमल से पहली जो वैल्यू आ रही है लेफ्ट साइट पे वैल्यू उसमें एक नंबर का इंक्रीज कर देंगे तो देखिए आप पॉइंट के बाद आप पहली वैल्यू बगई को छोड़ देंगे वह फाइव से बड़ी है नहीं तो जब यह मोर्दन 5 है तो आ आप डेसिमल से पहले जो वैल्यू आ रही है यादि पॉइंट से पहले तो आप इसमें एक नंबर गाए निए वन का इंक्रीस कर देंगे तो फाइप प्लस वन क्या हो जाएगा और रेमें इन जो वैल्यू है इसको आप रेमूव कर देंगे पॉइंट समें सब को इसको रान्ड ओफ कर रहें में चैंज गोरेंगे अगर यह घनपर के पान्च से क्म हो वेलयूं में पॉइल्यू हो तो यह सारी वैलु अब रिमूव कर दें हैं जो पॉइंट से पहली वैली सिर्फ उसको एस डिस लिख देंगे उसमें कुई भी चेज़ नहीं करें तो यह वैली हो जाएगी 54.2 राउंड ओफ हो की वैली क्या बस 54 तो इस तर इसको हमने कंप्लीट किया अब थर्ट पर आदे 987.4 फिर देखें यहां पर यहां पर पॉइंट के बाद आपकी वैली का है less than 5 है 5 से less अगर वैली होगी कम होगी वैली तो आप जब इसको राउंड ओफ करेंगे इस वैली को जब राउंड ओफ करेंगे तो यहां दर कि पॉइंट और यह जो वैली है यह सारी रिमूव हो ज होती तभी यह पांच से बड़ी हो तभी आपने फिर क्या करना है यह जो से पहले वैली वैली आरी जा एक नमब्र ज़स्ट वन का इनक्रीश तरीज करतेंगे 12 अबयारे तो फिर इसके बाद वाली वैली सारी वैली आप रिमूव करतेंगे 12.7 को हमने राउंड ओफ किरा निशाने पहले में आप होते हैं इसको राउंड आफ भी केते हैं यूज फोकस करना है पहली वेली पहली पहली वेली जो वाली अगर पांच यह पांच से बड़ी हो प्रस्क टेडी है इसमे आप ने इंक्रीस प्लस वन क्या होँगा नायन फ्सके बाद जिसनी भी वैली सारी आप क्या कर देंगे पॉइंट समीज वैली क्या नायन में आप के रांट अप heartfelt नायन में अब 6.5 एकजक्च फाइब आ गगए मैंने भी आपको आप 5 या 5 से greater हो तो आप क्या करेंगे पॉइंट से पहली वैली वैली आ रही है उस डिजर में आप इंक्रीज कर देंगे तो 6 प्लस वन क्या हो जाए तो पॉइंट और से आगी वैली वैली हो सारी आप क्या कर देंगे रिमूव कर देंगे तो 6.5 राउंड ओफ होगी कितना होजाएगा 7 अब आप इस पार्ट कंप्लेट किया हमने तो आप जिलते हैं जी पार्ट पे 76.49 अब आपने सेगंड वैली को नहीं देखने हैं पहली वैली को इस वैली पर फोकुस रखेंगे तो पॉइंट की बाद देखें पहली वैली वै सारी है वह पांच से कम है तो आप इस सारी वैली वैली जो है पॉइंट से मिल सारी वैली को आप रिमूव करने तो आप पर सिर्फ वैली का हुजी कि 76 76.49 राउंड ओफ होगी क्या वैली आजगी आगे चलते हैं 8.19 सिमिलर केस है बिल्कुल 8.19 देखें पाद पहली वैली क और ड्रुन के बढ़ ने सबाल आँए अ मोज रही कि यह का रह रहे हुत आपकी एड राउंड और राव राउंड ऊफ हो contractors कि होगी पाँश भी वैली होगी है पर पाइन से बड़ी वैल्यों होगी पॉइंट पहली वैल्यी वैल्य फैकर लिका बाइज Keeping स्था उल्यृआ यह भी इच्वित क्वेल्ट नहीं होता जाए है और पॉइंट और इना Lambda से जाए क्वेहां के खाक has इस एक्सक्राइब करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ता कि आने वाली वीडियो के नुटिफिकेशन आप लोगों को बरवख्त मिल सकें शुक्रिया